आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Problem statement is A is the bisector of exterior angle A meeting BC at E and produced find C. तो ए बी सी हमारा ट्रायंगल था, तो ये ए exterior angle A का बाइसेक्टर हमने ड्रॉ किया और बी सी को थोड़ा आगे बढ़ाया तो ये ई पॉइंट पे कट किया, तो हमको सी ई एक्स जो है ये हमको फाइंड आउट करना है। तो अगर रिकॉल करो, अगर एंगुलर बाइसेक्टर है, जैसे मेरा ये ट्रायंगल ए बी सी है और ए का एंगुलर बाइसेक्टर हमने ड्रॉ किया, ये मेरा डी पॉइंट पे काटा, ये दोनों एंगल अगर बराबर है तो हमें पता होता है कि ए बी बटे ए सी, ए बी बटे ए सी बराबर क्या होता है, बी डी बटे डी सी। तो सिमिलरली इसमें अब हमने क्या कर दिया, अब हमने क्या किया, अब मेरा ये ट्रायंगल ए बी सी है, अब हमने एक्सटीरियर एंगल, तो देखो इसमें एंगल का बाइसेक्टर डी पे काटा था, ऐसे एक्सटीरियर एंगल का बाइसेक्टर हमने ड्रॉ किया, वो मेरा ई पे काटा, तो इसमें ए बी बटे ए सी क्या हो जाएगा, ए बी बटे ए सी क्या, बी ई बटे बी की डी से डिस्टेंस ली थी, तो बी ई ऐसी सी की डी से डिस्टेंस अपॉन सी ई, ये हो जाएगा ना। इस वाले ट्रायंगल के लिए अप्लाई कर दो, तो ये वाला जब इस वाले ट्रायंगल के लिए अप्लाई कर देंगे तो ए बी की वैल्यू कितनी है दस, ए सी की वैल्यू कितनी है छः, अब बी ई की वैल्यू कितनी है बारह, और एक्स की वैल्यू कितनी है, और सी ई की वैल्यू कितनी है एक्स, एक्स यहाँ से कितना आएगा बारह छः बहत्तर, बारह छः बहत्तर बटे दस, that is seven point two centimetre. So A B बटे ए सी बराबर बी ई बटे सी ई, बी ई सॉरी यहाँ पे बारह प्लस एक्स हो जाएगा, यहाँ पे गलत कर दिया। देखो ए बी बटे ए सी बराबर बी ई बटे सी था, तो ए बी बटे ए सी दस बटे छः, तो बी ई मेरा क्या बारह प्लस एक्स अपॉन एक्स आएगा, ठीक है। यहाँ से देखो क्या हुआ, ten x equal to seventy two plus six x, ten x equal to seventy two plus six x, तो यहाँ से फोर एक्स बराबर क्या आ गया सेवेंटी टू, एक्स बराबर क्या आएगा eighteen, so eighteen is the answer. यहाँ पे गलत कर दिया था, यहाँ पे बी ई हमारा क्या है बारह प्लस एक्स है, यहाँ पे बी ई है ना तो बारह प्लस एक्स है, यहाँ से एक्स कैलकुलेट करके एटीन आया, तो सी ई की वैल्यू क्या आ जाएगी एटीन। Thank you.
Class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।